इस्राइल के पास मिलिटरी पावर कितनी है अगर इरान की बात करते हैं तो आपे समझें कि 9.9 अरब डॉलर की इस इस ट्रेंट है इस्राइल के पास इससे कई गुना ज्यादा है 24.2 अरब डॉलर किस तरह से यह जो पावर है यह समझी पावर का मतलब इसलिए क्योंकि जब अटाक होता है तो फिर कौन किस पर भारी पड़ सकता है यह समझाने के लिए हम आपको भी बता रहे है इरान में 551 प्लेन है इस्राइल के पास कितने है 612 प्लेन है यह उनकी शमता को दिखाता है प्लेनों के मामले में देखें तो बहुत दोनों में अंतर नहीं है लेकिन जिस तरह से अटाक हो रहे है यह किस तरह से एक बड़ा असर डालते है यह हम आपको बतानी कोशिश कर रहे हैं अब फाइटर जेट की संख्या अगर आप देखेंगे तो 241 फाइटर जेट है इस्राइल के पास 186 फाइटर जेट इरान के पास है यानि कि इस्राइल के पास स्वाइट जेट की संख्या ज्यादा है आप समझे डेडिकेटड़ अटाक एरक्राफ कितने है इस्राइल के पास 49 है तो इरान के पास 23 है इस मामले में भी इसराइल इरान पर भारी पड़ता है है हेलिकॉप्टर की बात करें तो 146 इसराइल के पास है इरान के पास 139 है यान युद्पोतों की बात करें तो इरान के पास 101 युद्पोत है तो 67 युद्पोत इसराइल के पास है यानि की टैंक्स की बात हम करें युद्पोतों की बात हम करें तो ये ज्यादा है इरान के पास और इसी मामलों में जो इरान है वो कैसे बढ़त लेने की कोशिश करता रहा ह इन इटाक्स को जरीए इसको लेकर कि क्या कहेंगे सर् मिलिटरी पावर का बाइफरकेशन जिस तरीके से हमने दिखाया है तरकी सब्सक्राइब बराबर है इसराइल और इरान के या फिर अगर हम देखें दोनों का जो ग्राउंड फोर्सिस में टैंक्स में कही बाइब है शैलेंदर सर्णा भी जुड़े हुए है सर शैलेंदर सर देखें जिस सरीके से ये पूरा जो मामला है जो पूरा मसला है अभी अमने मिलिटरी पावर का जिक्र किया जो ग्राफिक्स हमने दिखा है दोनों ही के पास किस तरीके सा military powers का bifurcation है इसको लेकर के आपका क्या take है जैहिन नमस्कार देखे अब पुरानी saying है कि जो पढ़ाकू लोग होते है न वो पढ़ते रहेंगे ये figures जो है वो पढ़ने वाले लोगों के लिए जस्मा किसके पास है सही और गलत की बात किसके पास है चाइना ने बोला बहुत बड़ा है हटना पढ़ा ना LAC से लदाक में वापिस जाना पढ़ा ना क्योंकि हम सही थे हम लडने का जस्मा लेकर चलते हैं सही के साथ खड़े होते हैं मुझे लगता है जो इसराइल अपने आप में क्योंकि देखें एकॉनमी भी एक बहुत बड़ी चीज है और उसमें अगर देखा है मैं कह रहा हूँ इरान के पास पदा नी कितने से नंबर गेम में अगर आप देखें तो उनके और इनके बीच में इरान is much higher in ranking लेकिन ranking doesn't count count करेगा आपका जश्मा के आप अपनी सही चीज के लिए लड़ रहे हैं आप अपने अधिकार के लिए लड़ रहे हैं आप अपनी existence के लिए लड़ रहे हैं इस power को आप कहा calculate करेंगे और कैसे calculate करेंगे वो आपको दिखा रहा है समय इसराइम के हम हर उस जगा जाकर जहां से हमारे को खत्रा है हमारे को नुकसान मिला है हम उसे खतम करकर ही मानेंगे I think इसके बड़ी और power game ये जो आप figures बता रहें इससे आप calculate कर सकते है combat potential कितना है तब आपको दिखाई देगा और last line होती है combat potential को इस्तमाल करने वाला इंसान कितनी हद तक इस्तमाल करेगा किसी के पास nuclear bomb है रखे रखो आप इस्तमाल तो करोगे नहीं आप उसे deterrence के तोर पर इस्तमाल करोगे I think Israel दिखा रहा है इस समय कि अगर आप मेरे साथ direct और indirect war करोगे इसी तरह इरान दिखा रहा है कि भई यह सम मिजाईल दाग सकते है ड्रोन्स दाग सकते है और क्या कर सकते है तीनों के तीनों जो उसके proxy warfare करने वाले हैं हुती, हमास और हिजबुल्ला उसके through attack कर सकते है बात आ रही है इस समय ये कि कौन क्यार रखता है जजबा अपने लिए अपनी country के लिए अपनी existence के लिए मुझे नहीं लगता कि जो इस्राइलीस के अंदर जजबा है इस बात का क्योंकि उनकी जीवन की बात है उनकी religion की बात है उनकी existence की बात है इस से बड़ा और कोई पावर नहीं पनल शेलेंदर सर आपने बड़ी बात कही जजबे की बात आपने कही क्योंकि इसराइल हमेशा से ये कहता रहा है कि देखे हम किसी को चोट नहीं पहुचाएंगे लेकर नहीं कर चोट पहुचाई जड़ा बना ली और आप इसराइल के अटाइक इस बात को एकदम इस्थापित कर रहें कि अगर गलत का साथ दोगे तो फिर होगा क्या जब मिलिटरी कुप्मेंट के बात करते हैं तो कॉंटिटी मैटर नहीं करता है क्वालिटी मैटर करता है दूसरा हम लोगों सेना में थे तो कहा जाता था इट इस दे मैं बहांड दे मशीन नोट दे मशीन विच मैटर्स तो आदमी कोन है जो मशीन के पीछे खड़ा है तीसरी बात आपने एकनोमिका इंडेक्स दे दिया आपने नंबर ओफ फाइटर जेट दे दिया हेलिकॉप्टर दे दिया एरिक्राफ दे दिया टैंक्स दे दिया और नेवल पोर्स का दे दिया कुछ ऐसे परामिटर्स हैं जिसको आप कॉंटिफाइड करने ही सकती है खाली महसूस कर सकती है मोराल डेडिकेशन सेक्रिफाइस कमिट्मेंट यह सब का इंडेक्स कहा है और यह सब इंडेक्स बैटल विनिंग फैक्टर्स है जो मैं बता रहा हूँ जब अमेरिका के बिलिनेर्स लेडिज अपना धंदा छोड़के रास्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए इज्रायल आती है उस देश को आप कैसे हरा सकती है छोटे छोटे बच्चों में जोश है अपने मात्री भूमी के मड़ने के लिए कैसे हरा सकती है एक जगा सोच है वो जिहादी सोच है दूसरे को लेटली नहीं रखना है दूसरा सोच है कि हमको अपने आपको बचाना है उस प्रोसेस में हम यह दी दूसरे पर टैक करेंगे इस पती का इह बड़ा बयान है इसराइल को करारा जवाब देंगे इरान ये कहता वा नजरा रहा है यूँकि दिमनाच सर आपके पास आते वे नेखिये ये जिस तरीके से इरान का रुख रहा है इरान ने जिस तरीके से अब यहाँ पर कहना शुरू कर दिया और इसी का जिकर भी हम कर रहे थे कि क्या इरान रिटालियेट करेगा और करेगा तो किस इंटेंसिटी के साथ करेग जी हाँ जब 1 اک्टूबर को एरान ने हमला किया था इस्राइल के ऊपर उसके बाद उनके रेडियो और स्टेट रेडियो और स्टेट टलीवीजन में बयान आया था कि एरान ने अपना बदला ले लिया है उसका निहित मीनिंग ये था कि अब इरान तक तक हमला नहीं करेगा जब तक कि इसरायल हमला नहीं करता अब जब इसरायल ने हमला कर दिया और इरान के उपराश्ट दिख्थती का ऐसा बयान आया है ये दिखाता है थोड़ा अपना मजबूती दिखाना चाहते हैं लेकिन मैं आपको बता दूँ इरान में रास्टपती पेजेशियन जो हैं वो थोड़ा मॉडरेट हैं पड़े लिके हैं और वो कूटनीती में यकीन करते हैं शायद वो थोड़ा मॉडरेट ऐलिमेंट्स को इ सक्सेसल हो भी गए है आयर जी के कमांडर्स को उन्होंने काफी हद तक कंट्रोल कर लिया